इस वीडियो में दी गई जानकारी सरकारी दफ्तर, अखबार, किताब, इंटरनेट आदि से प्राप्त की गई है। वीडियो में दी गई जानकारी सही है, मगर समय और जगह के अनुसार कुछ बदलाव आ सकते हैं।
दोस्तों, अगर आप सिविल इंजीनियरिंग स्टूडेंट हो या फिर सिविल इंजीनियरिंग में आपका इंटरेस्ट है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि ये बिल्कुल फ्री है। और हाँ, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आपको सबसे पहले वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके।
दोस्तों, आप सभी को पता है कि आज हमारे पास वक्त ही वक्त है, मतलब हमें ये नहीं पता चल रहा है कि एक्चुअली हमें क्या करना है हमारे वक्त के साथ। तो देखिए, इसी समय पर मैं एक ऐसा वीडियो लाया हूँ एज अ civil engineer जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा, बिकॉज आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि एज अ civil engineer आप आपके खाली टाइम के साथ क्या कर सकते हैं या फिर आपको आपके खाली टाइम के साथ क्या करना चाहिए। देखिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों के साथ एक बात क्लियर कर दूं कि जो भी एक्टिविटीज़ मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं वो आपके प्रोफेशनल या फिर टेक्निकल या फिर आपके एज अ पर्सन जो भी क्वालिटीज़ है या फिर स्किल्स हैं उन्हें इम्प्रूव करेगा। तो मैं यहाँ पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस वीडियो को आप एंड तक ज़रूर देखिए ताकि सभी क्वालिटीज़ आप में भी आ सके और सभी जो एक्टिविटीज़ है आप उन्हें ठीक तरीके से समझ सकें। जो सबसे पहले एक्टिविटी है जो कि आप एज अ civil engineer कर सकते हैं या फिर आपको करनी चाहिए, वो होती है यहाँ पर डॉक्यूमेंट्रीज देखना। देखिए, मैंने यहाँ पर टीवी शोज़ और सीरियल शोज़ का नाम नहीं लिया है, लेकिन हम में से कई ऐसे लोग हैं कि जो टीवी देखना या फिर जो सीरीज़ होती है वेब सीरीज़ वो देखना पसंद करते हैं। सो दैट काइंड ऑफ यहाँ पर ये एक एक्टिविटी है कि आपको मिनिमम एक डॉक्यूमेंट्री देखनी है। मैं एग्जांपल यहाँ पर दे रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएंगी ब्लॉग की, वहाँ पर एक एग्जाम्पल दिया गया है जैसे city of the future Singapore. तो इसका मतलब वहाँ पर वो पूरी एक डॉक्यूमेंट्री है रिलेटेड टू सिविल इंजीनियरिंग है। ठीक इसी तरह नेशनल जियोग्राफी पर एक प्रोग्राम आता है जिसका नाम है मेगा स्ट्रक्चर, वहाँ पर कई तरह के डॉक्यूमेंट्रीज आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ज़रूरी नहीं है कि आप सिविल इंजीनियरिंग के रिलेटेड ही, अ, जो डॉक्यूमेंट्रीज है वो आप देख सकते हैं। अदर जो होते हैं, मान लीजिए फॉर एग्जांपल यहाँ पर अगर मैकेनिकल इंजीनियरिंग के बारे में है या फिर अदर भी फील्ड है तो वो भी स्टोरीज आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्रीज आप यहाँ पर देख सकते हो। साथ ही साथ ये एक्टिविटी है एक्चुअल में वीडियोस देखने की, ठीक है। तो अगर वीडियोस देखने की है तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आपके पास खाली समय है जो कि आज की डेट में सभी हिंदुस्तानी या फिर सभी दुनिया के लोगों के पास है, तो मैं एज अ civil engineer आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि जो यहाँ पर ट्यूटोरियल्स होते हैं, फॉर एग्जांपल मैं टेक्निकल सॉफ्टवेयर्स की बात कर रहा हूँ, ऑटोकैड हो गया, Revit, SketchUp, three D Max, STAAD Pro, ETABS, जो भी सॉफ्टवेयर आप सीखना चाहते थे या फिर आपको as a professional person civil engineer सीखना चाहिए वो सभी यूट्यूब पर या फिर ऑनलाइन इंटरनेट पर आपको मिल जाएंगी, ठीक है। वो पूरी सीरीज आपको वहाँ पर मिल जाएंगी। तो जस्ट आपको सिंपली सर्च करना है और पूरे वीडियोस आपको देखने हैं, बिकॉज अभी आपके पास समय ही समय है या फिर जब भी आपके पास समय होगा तो आप इस चीज़ को, इस एक्टिविटी को ज़रूर फॉलो कीजिए। इसका फ़ायदा ये है कि एज अ civil engineer अगर आप डॉक्यूमेंट्री देख रहे हो तो सबसे पहली बात कि डॉक्यूमेंट्री देखने के बाद यहाँ पर आप पर प्रेशर नहीं है कि आपको किसी एग्जाम को देना है, ठीक है। तो कहने का मतलब आप यहाँ पर एंटरटेन भी हो जाओगे साथ ही साथ आपका प्रोफेशनल नॉलेज भी बढ़ेगा। अब बात करते हैं हम जो वीडियोस की, जैसे मैंने ट्यूटोरियल्स की बात की, तो देखिए यहाँ पर हो सकता है कि आप बोर हो जाए, तो उसमें यहाँ पर एक्टिविटी में आपको एक, एक चांस है कि आप दिन का एक ही वीडियो देखिए या फिर जो 25-20 मिनट के वीडियो है वही आप देखिए। बिकॉज अगर किसी भी सॉफ्टवेयर को आपको पूरी तरीके से ऑनलाइन इंटरनेट पर सीखना है तो मिनिमम 30 डेज़ लग सकते हैं या फिर उससे भी ज़्यादा समय लग सकता है। तो एक दिन एक वीडियो आप देख सकते हो, तो ये एक्टिविटी आप ज़रूर कर सकते हो और मैं आपको हाईली रिकमेंड करता हूँ कि ये चीज़ आप ज़रूर कीजिए। अब जो सेकंड एक्टिविटी है वो है प्लेइंग गेम्स। अब देखिए मैंने यहाँ पर प्लेइंग गेम्स का है तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको शूटिंग गेम जैसे पबजी, कॉल ऑफ ड्यूटी इस तरह के गेम खेलना है, बिकॉज वो गेम ठीक है, उससे आप एंटरटेन हो जाएंगे, हो, हो सकते हो, उससे आप एंटरटेन हो सकते हो, लेकिन उसमें टाइम पास ज़्यादा है, आपको किसी भी तरह के प्रोफेशनल क्वालिटी आपको उस गेम से नहीं मिलेंगी या फिर उस टाइप के गेम से नहीं मिलेंगी। मैं आपको गेम रिकमेंड कर रहा हूँ जो स्ट्रैटेजी गेम होते हैं, ठीक है, मल्टीप्लेयर का है या फिर online strategy game. For example my favourite game, देखिए मैं यहाँ पर प्रमोशन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन एग्जांपल देने के लिए मैं आप, आपको यहाँ पर एक गेम बता रहा हूँ जो कि एज अ civil engineer या फिर टाउन प्लानर या फिर आर्किटेक्ट आपको खेलना चाहिए अगर आपके पास खाली समय है तो। और उस गेम का नाम है सिटीज़ स्काईलाइंस। देखिए इस गेम में आपको मतलब पूरी सिटी डेवलप करनी होती है, रोड किस तरह से होंगे, बाद में कमर्शियल एरिया कहाँ होगा, इंडस्ट्रियल एरिया कहाँ होगा, रेसिडेंशियल कहाँ होगा, low residential zone, high residential zone, इस तरह के कई civil engineering town planning terms आपको यहाँ पर सीखने को मिलेंगे। और अगर आप civil engineer हो या फिर इस फील्ड से बिलोंग करते हो तो बेसिकली आप उस गेम में गेम खेलते समय आपके सभी जो टर्म्स है या फिर जो नॉलेज है उस गेम में, उस एक्टिविटी में आप अप्लाई करोगे। तो यहाँ पर फ़ायदा यह है कि अगर आप एक गेम खेल रहे हो जो कि आपके स्किल को बढ़ा रहा है या फिर आपके स्किल को, एक्टिविटी को चेक कर रहा है, तो होता क्या है, मान लीजिए मैं एग्जांपल देता, देता हूँ यहाँ पर सिटी स्काईलाइंस का। अगर आप ये गेम खेल रहे हो, आपके सिविल इंजीनियरिंग नॉलेज आप वहाँ पर अप्लाई कर रहे हो, तो आपको आउटपुट मिलेगा कि आपने एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं कि इंडस्ट्रियल जोन के पास आपने रेसिडेंशियल जोन रखा, तो उसके बाद एक्चुअली इफेक्ट क्या हुआ, तो वो आपको विजुअलाइज होगा गेम के फॉर्म में। So that is very helpful, मतलब आपके आइडियाज़ को आप चेक कर सकते हो जो कि आप रियल लाइफ में इतनी आसानी से नहीं चेक कर सकते हो। तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि जो game for example city skyline हो गए, बाद में कंस्ट्रक्शन सिमुलेटर 2015 हो गए, तो ऐसे जो गेम है वो भी आप खेल सकते हो। ऐसे जो टॉप 5 गेम है उसके लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब दोस्तों अगली एक्टिविटी है रीडिंग। हो सकता है कई लोगों के लिए रीडिंग ये एक्टिविटी बोरिंग हो या फिर वो ये एक्टिविटी करना ही नहीं चाहते, इवन उनके पास कितना भी खाली समय हो। लेकिन मैं आप लोगों को एक सवाल पूछता हूँ कि जितने भी सक्सेसफुल पर्सन हैं या फिर सक्सेसफुल मूवीज़ हैं, आप अगर इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करोगे तो आपको पता चलेगा कि ये पर्सन या फिर ये मूवीज़, इन पर किसी ना किसी तरीके से किसी ना किसी बुक का इम्पैक्ट है। कहने का मतलब ये है कि आप कितने भी वीडियोस देखिए, कितने भी गेम्स के लिए या फिर कितने भी क्लासेस या फिर कोचिंग ज्वाइन कर लीजिए, जब तक आप रीडिंग नहीं करोगे तब तक सक्सेसफुल होने की आपकी प्रोबेबिलिटी कम हो जाती है, ठीक है। यहाँ पर रीडिंग का मतलब आपकी जो टेक्स्ट बुक है वो नहीं है, ठीक है।
वो बुक्स नहीं है जो टेक्निकल फील्ड के रिलेटेड आती है। मैं आपको स्टार्टिंग में यहाँ पर रिकमेंड करूँगा कि जो हल्की फुल्की स्टोरी लाइन की बुक्स है वो आप पढ़ सकते हो। For example rich dad poor dad, मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि ये बुक आप पढ़िए, आपको कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलेगा, पॉजिटिव एनर्जी आप में आएंगी और प्रोफेशनली भी आप में इंप्रूवमेंट आएंगी। उसके बाद जब आपको रीडिंग की आदत लग जाए या फिर हम कहेंगे कि आप रीडिंग से बोर नहीं होते, तो उस समय आप डायरेक्टली टेक्निकल बुक को स्टार्ट मत कीजिए, ठीक है। उसके बाद आपको कुछ पीडीएफ होते हैं, ठीक है, जैसे आप अगर ऑनलाइन अगर सर्च करोगे या फिर हमारे भी कई पीडीएफ है, टेंडर के बारे में पीडीएफ है, ठीक है, एक टेंडर है तो एक्चुअल में अगर मैं एक टेंडर भी पढ़ने की बात करूँ तो उसमें भी कई पेजेस होते हैं, सौ से ज़्यादा होते हैं या फिर पचास से ज़्यादा उसमें पेजेस होते हैं। लेकिन हमें एज अ civil engineer या फिर एज अ कॉन्ट्रैक्टर वो टेंडर कभी ना कभी पढ़ना चाहिए, बिकॉज अगर आप वो टेंडर पढ़ोगे या फिर वो पीडीएफ अगर कंप्लीटली पढ़ोगे, वो भी एक प्रकार की एक बुक ही है, ठीक है। तो जब आप वो पूरा पढ़ोगे तो उसके बाद आपके ज़्यादातर क्वेश्चन जो है उनके सवाल, उनके जितने भी आपके मन में क्वेश्चन थे वो सभी आंसर आपको मिल जाएंगे। तो ये फ़ायदा होता है रीडिंग का। और उसके बाद देखिए, सबसे पहले आपको किसी एक छोटे बुक से स्टार्ट करना है, उसके बाद रिलेटेड टू योर फील्ड आपको पीडीएफ रीड करने हैं या फिर हम कहेंगे कि मैगजीन रीड करने हैं, ठीक है। और उसके बाद आप आपके टेक्निकल बुक्स पर आ सकते हो कि जो आप पढ़ सकते हो। बिकॉज देखिए, ठीक है, हमने इंजीनियरिंग की है, हमने डिप्लोमा किया है, लेकिन उसके बावजूद भी पता नहीं है कि एक डबल लाइन प्लान या फिर किसी घर की प्लानिंग किस तरह से की जाती है, ठीक है। मैं बेसिक प्लानिंग की बात कर रहा हूँ या फिर मैं बेसिक एस्टिमेट की बात कर रहा हूँ, ये क्यों है? तो फिर हम उस केस में क्या कहते हैं, आ, क्या करते हैं, हम करते हैं यूट्यूब पर जाते हैं, वीडियो देखते हैं या फिर किसी क्लास को ज्वाइन करते हैं। लेकिन अगर आप आपके जो पुराने नोट्स थे या फिर जो बुक्स थी वो अगर रीड करोगे तो आपको आपके सभी सवालों के जवाब वहीं पर मिल जाएंगे। तो मैं हाईली रिकमेंड करता हूँ कि पॉसिबल अगर हो तो रीडिंग की आदत ज़रूर लगा लीजिए, बिकॉज यहाँ पर आपके सक्सेसफुल होने की, आपको अगर लाइफ में सक्सेसफुल होना है तो आपके स्किल सेट में या फिर आपकी हॉबीज़ में रीडिंग होना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज वो आपके सक्सेस रेट की जो प्रोबेबिलिटी है उसे बढ़ा देती है। Okay, now the last activity and the most important activity. देखिए, ये एक्टिविटी हम में से कई लोग प्रैक्टिस भी करते हैं और कई लोग इसे इग्नोर भी करते हैं, और वो एक्टिविटी है spending time with your family. जी हाँ, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। अगर आपके पास खाली वक्त है तो आपकी फैमिली के साथ उसे स्पेंड करना सीखिए, बिकॉज हम ये सब कर क्यों रहे हैं, मतलब आपका करियर, आपके पैसे, आपकी पूरी मेहनत, ये एटलीस्ट आती कहाँ पर है या फिर हम किसके लिए कर रहे हैं, इसका जो आंसर है वो एक ही है कि हम ये सब हमारे फैमिली के लिए कर रहे हैं। और अगर हम फैमिली को ही टाइम नहीं दे रहे हैं then it's meaningless. So I highly recommend when you get time, जब भी आपको टाइम मिले तब उस टाइम का कुछ पोर्शन या फिर मैं कहूँगा ज़्यादातर पोर्शन आप आपके फैमिली को दीजिए, ताकि आपको उससे एक एनर्जी मिले। हम में, हम में से कई लोगों को पता है कि अगर हम फैमिली के साथ अगर टाइम स्पेंड करेंगे तो हमारी एनर्जी बूस्ट होगी और यही एनर्जी प्रोफेशनल लाइफ में भी काम आती है। सो when ever you depress और जब भी आपके पास टाइम हो, so please spend time with your family.
आई होप दोस्तों इस वीडियो में जो भी मैंने बातें बताई है या फिर एक्टिविटीज़ बताई हैं उससे आपको प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ में हेल्प होंगी। और साथ ही साथ आप सभी को पता है कि हम लॉकडाउन हो चुके हैं ऑफिशियली। अपना ख्याल रखिए, जो भी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने जो भी बातें हमें बताई हैं कोरोना से बचने के लिए, तो वो सभी प्रैक्टिस कीजिए, वो सभी चीज़ें फॉलो कीजिए। अफवाहों से दूर रहिए, जो गवर्नमेंट बता रही है या फिर जो ऑफिशियल रिपोर्ट्स है उन्हीं न्यूज़ पर आप भरोसा कीजिए। And thank you so much, take care.